नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत अच्छी न्यूज़ के साथ है। जो लोग DSSB में special educator पोस्ट का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, उनके लिए एक बड़ी खबर ये है। एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर ने अपने फेसबुक पेज पर ये जानकारी शेयर की है। आइए देखते हैं उन्होंने क्या कहा है। Delhi High Court today directed SDMC to send requisition of vacant special educator post to DSSSB. High Court also directed MCD and DOE to inform court status of vacant teaching post in both direct recruitment and promotion. High Court further directed DSSSB to inform status of selection of all teaching post. तो दोस्तों, आप देख सकते हैं दिल्ली हाई कोर्ट ने एसडीएमसी को वैकेंट special educator पोस्ट का रिक्विजिशन DSSB को भेजने के लिए निर्देश दे दिए हैं। इसके साथ साथ दिल्ली हाई कोर्ट ने mcd और डीओई से वैकेंट टीचिंग पोस्ट का पूरा स्टेटस मांग लिया है। और इसके साथ साथ दिल्ली हाई कोर्ट ने DSSSB को टीचिंग सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताने के लिए कहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है जो दिल्ली में टीचिंग वैकेंसीज़ का, special educator vacancies का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं। तो उनका ये इंतज़ार उम्मीद है जल्द ही ख़त्म हो जाएगा। और जैसे ही S D M C D triple S B को special educator पोस्ट का रिक्विजिशन भेजती है, उम्मीद है जल्द ही डी ट्रिपल एस बी इसका एडवर्टाइजमेंट भी निकाल देगा। तो दोस्तों, अपनी तैयारी को जारी रखिए और अपनी स्पीड बढ़ा दीजिए ताकि जैसे ही वैकेंसी आए आप इस बार मौके का पूरा फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही आने वाली जानकारियों पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, हमारे इस चैनल पर आपको special educator पोस्ट से संबंधित सारी न्यूज़ मिलेगी और special educator पोस्ट आने के बाद उसकी तैयारी कैसे करनी है, मटेरियल कहाँ से पढ़ना है, उसकी भी पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।